कई बार ब्रेड बनाते हुए एग्गवाश बच जाता है तो उसको यूज़ करके कैसे आप इतना अच्छा नाश्ता बना सकते हैं, चलिए उसी की recipe आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और उसके लिए जैसे ये मेरे पास एग्गवाश बच गया था ब्रेड बनाने के बाद, तो उसमें मैंने एक egg और ऐड कर लिया है। और जो egg वाइट रखा था, क्योंकि एग्गवाश में हम सिर्फ येलो पार्ट यूज़ करते हैं, egg यॉक यूज़ करते हैं, वाइट पार्ट छोड़ देते हैं, वो भी मैंने डाल लिया इसमें। और मिर्ची टेस्ट के अनुसार और नमक ये ऐड कर लिया। अगर आप चाहें तो इसमें कुछ कटी हुई सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं, पर French toast में ज़्यादातर इसी तरह से लिया जाता है, इसमें कुछ ज़्यादा सब्जियां नहीं ऐड की जाती। तो बस इसको मिक्स करके मैंने एक थोड़े से बड़े बर्तन में ले लिया है ताकि हमें ब्रेड लगाने आसान हो। मैंने ये ब्रेड बनाई थी और इसकी recipe भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। ये देखिए कितनी soft बनके ब्रेड तैयार हुई थी। ये घर में बनी हुई ब्रेड है, परफेक्ट बनती है। और बस इसी तरह से मैं सारी काट लेती हूँ स्लाइस और फिर इनकी मैं French toast बनाऊंगी। घर की बनी हुई फ्रेश ब्रेड से जब भी आप कोई नाश्ता बनाते हैं वो बहुत अच्छा बनता है, क्योंकि ये देखिए इतनी फ्रेश, इतनी अच्छी बाजार की नहीं लगती जितनी घर में बन के tasty तैयार होती है ब्रेड। एक तवा चढ़ा दिया है गैस पे और मैंने उसमें थोड़ा सा घी डाल दिया है। और जो हमने बैटर तैयार किया था बस उसमें ब्रेड डिप करके इसके ऊपर हमने ऐसे सेक लेनी है। दोनों तरफ से अच्छी तरह से पलट पलट कर सेक लेंगे। आप घी, बटर, ऑयल जो भी आप चाहें वो यूज़ कर सकते हैं। और ये नाश्ता बिल्कुल तैयार है। अब मैं एक बार में दो तीन करके सेक लेती हूँ, क्योंकि ब्रेड ये होला ब्रेड बनाई थी मैंने, तो ये छोटे साइज़ की है। ऐसा कर लेने से एग्गवाश जो हम तैयार करते हैं वो वेस्ट नहीं जाता और बहुत ही अच्छा नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर ऐसा है तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए। Thank you.